भगवति शुतिक हमको ये बताती हैं कि निर्दोशी समंब्रम्हा जिसका ना रूप है ना रस है ना गंद है ना अकार है भगवान वेद केते हैं रसो वेई सह उसके साथ आलयम आलयम माने ओत प्रोत हो जाना एक हो जाना घूल जाना यही जीव का उदेश्य भी हैं और परमलक्ष भी हैं क्योंकि शास्त्रों ने हमको ये बताया है कि श्रीकृष्ण का एक अर्थ होता है विश्राम स्थानम एकम हर एक जीव का आराम, विराम, सुख, शान्ती और आनन्द जो है वो श्रीकृष्ण है वहां तक पोंचना ये एक जीवन की कला है इस जीवन की कला जहां शास्त्र प्रारम होकर अंत होता है क्योंकि शास्त्रों में व्याख्या है अनुभूत नहीं है शब्द है पोंच नहीं है तो जहां शास्त्रों की सीमा पूरी हो जाती है वहां से सद्गुरू की यात्रा का प्रारम होता है परमात्मा जब जीव के ऊपर रुपा करनी हो तो उसको संपती नहीं देता उनको संतों का दर्शन करवाता है जिससे उनको परमात्मा सी कृष्ण तक पहुँचने का एक सेतू बना सकता है और छोर से वहां तक पहुँचाने का कारिय यह सद्गुरू परिपुरुन करता है सद्गुरू का काम शिश्यों को कंठी बांधना उनके पास अपना काम कराना उनकी मनों काम ना पुरुन कराना यह कोई ऐसा कारिय सद्गुरू का नहीं होता है सद्गुरू का कारिय केवल एक है और भगवति शुति केती हैं समयम ब्रांती भंचनम शिश्यों की ब्रांती को दूर करना यह सद्गुरू का काम है ध्यान दे सद्गुरू कभी आश्रवाद नहीं देता यदि आशिरवाद ही देना था तो गीता के रचैता, गीता के गायर श्री कृष्ण क्या अरजुन को आशिरवाद नहीं दे सकता था क्या कृष्णस्तु भगवान स्वयुन जो साक्षात परात पर ब्रह्म है, जिनको अतीत वर्तमान वविश्य का संपुर्ण ज्यान है, क्या वो अरजुन के लिए एक काम नहीं कर सकते थे? नहीं, सद्गुरु का काम है सत्य की राह बताना बेल आइकन दबाना ना भूलें